हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel next exam study IQ पर। आज है 1 August 2020 और हम आज के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में डिटेल के साथ डिस्कस करेंगे, जो कि आपकी एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट रह सकते हैं। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा और यदि वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर करिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है, हाल ही में किसे कर्मवीर चक्र अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो यह सुनील यादव एसएस को कर्मवीर चक्र अवार्ड से सम्मानित किया गया है। ये हैं सुनील यादव एसएस और इन्हें यह अवार्ड इनके द्वारा समाज के लिए किए गए कार्यों के लिए दिया गया है और यह अवार्ड संयुक्त राष्ट्र व अंतर्राष्ट्रीय परिसंघ द्वारा संयुक्त रूप से दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में आयोजित ब्रिक्स पर्यावरण मंत्रियों की छठवीं बैठक में भारत का प्रतिनिधित्व किसने किया है? तो यह हमारे देश के पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्री प्रकाश जावड़ेकर जी द्वारा ब्रिक्स पर्यावरण मंत्रियों की छठवीं बैठक में भारत का प्रतिनिधित्व किया गया है। अब इस बैठक का उद्देश्य क्या है? तो इसका बैठक का उद्देश्य है पर्यावरण को बेहतर बनाना और कोविड नाइन्टीन के बाद आर्थिक सुधार के लिए राष्ट्रीय योजनाओं में तेजी लाना, ताकि देश की अर्थव्यवस्था को जल्दी से जल्दी बढ़ावा मिल सके। बात हुई ब्रिक्स की, तो ब्रिक्स की स्थापना 2006 में पांच देशों द्वारा की गई थी। ये पांच देश हैं ब्राजील, रूस, इंडिया, चीन और साउथ अफ्रीका, और इन्हीं देशों के फर्स्ट लेटर से मिलकर ब्रिक्स नाम बना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री द्वारा लाइफ साइंसेज पार्क का शिलान्यास किया गया है? तो कर्नाटक राज्य के मुख्यमंत्री बी एस येदियुरप्पा द्वारा लाइफ साइंसेज पार्क का शिलान्यास किया गया है। बात हुई कर्नाटक की, तो कर्नाटक की राजधानी है बेंगलुरु। कर्नाटक के मुख्यमंत्री हैं बी एस येदियुरप्पा और कर्नाटक के गवर्नर हैं वाजूभाई वाला और कर्नाटक के हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश हैं अभय श्रीनिवास ओका। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में सोनम सेरिंग लेप्चा का निधन हुआ है, वे कौन थे? तो वे एक संगीतकार थे। ये थे सोनम सेरिंग लेप्चा और इन्हीं का हाल ही में निधन हुआ है और ये पद्म पुरस्कार से भी सम्मानित किए गए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने भारत के लिए व्यवसाय करना आसान नामक राष्ट्रीय डिजिटल सम्मेलन का उद्घाटन किया है? तो अपने देश के केंद्रीय वाणिज्य और उद्योग मंत्री पीयूष गोयल जी द्वारा भारत के लिए व्यवसाय करना आसान नामक राष्ट्रीय डिजिटल सम्मेलन का उद्घाटन किया गया है और यह सम्मेलन निवेश और आंतरिक व्यापार को बढ़ावा देने के लिए सीआईआई द्वारा किया गया है। अब बात हुई है सीआईआई आई आई की। तो सी आई आई की फुल फॉर्म है कॉन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्री और इसकी स्थापना अठारह में की गई थी और इसका मुख्यालय नई दिल्ली में स्थित है। और सी आई आई के अध्यक्ष हैं उदय कोटक और सी आई आई के उपाध्यक्ष हैं T V Narendran. Next question है, हाल ही में अमेरिका ने किस देश के साथ मत्स्य प्रबंधन व कानून प्रवर्तक क्षमताओं को मजबूत करने के लिए समझौता किया है? तो यह वियतनाम देश के साथ अमेरिका ने मत्स्य प्रबंधन व कानून प्रवर्तक क्षमताओं को मजबूत करने के लिए समझौता किया है। और यह समझौता अमेरिका अपनी मछली पालन स्थिरता को मजबूत करने व वियतनाम के मछुआरों को भी चीनी सैनिकों से सुरक्षा प्रदान करने के लिए किया है। बात हुई वियतनाम की, तो वियतनाम एशिया महाद्वीप में स्थित है और वियतनाम की राजधानी है हनोई और वियतनाम के राष्ट्रपति हैं नगुयेन फू ट्रोंग और प्रधानमंत्री हैं नगुयेन शुयान फुक और वियतनाम की करेंसी है वियतनामी डोंग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसके द्वारा naval communication network training lab का उद्घाटन किया गया है? तो यह भारतीय नौसेना द्वारा naval communication network training lab का उद्घाटन किया गया है और इस लैब का उद्घाटन कोच्चि में किया गया है और इस लैब के अंदर नौसेना कर्मियों को प्रशिक्षण प्रदान किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे जी ई एस सी एल का अतिरिक्त व स्वतंत्र निदेशक नियुक्त किया गया है? तो यह अपने देश के आरबीआई के पूर्व गवर्नर उर्जित पटेल को जी ई एस सी एल का अतिरिक्त व स्वतंत्र निदेशक नियुक्त किया गया है। और उर्जित पटेल ने हाल ही में overdraft saving the Indian saver नामक पुस्तक भी लिखी है। बात हुई जी ई एस सी एल की, तो इसकी फुल फॉर्म है great eastern shipping company limited और इसकी स्थापना 1948 में की गई थी और इसका मुख्यालय नई मुंबई में स्थित है। और जी ई एस सी एल के चेयरमैन हैं के एम सेठ और जी ई एस सी एल के एम डी हैं भरत सिंह। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे मंगल मिशन मार्स 2020 लॉन्च किया है? तो यह नासा द्वारा मंगल मिशन मार्स 2020 लॉन्च किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में वरुण श्रीधर को किस कंपनी का नया सीईओ बनाया गया है? तो यह पेटीएम मनी का सीईओ वरुण श्रीधर को बनाया गया है। बात हुई है पेटीएम मनी की, तो पेटीएम की स्थापना अगस्त 2010 में की गई थी और पेटीएम का मुख्यालय नोएडा में स्थित है और पेटीएम के संस्थापक हैं विजय शेखर शर्मा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का निजी सचिव नियुक्त किया गया है? तो यह हार्दिक शाह को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का निजी सचिव नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने जागरूकता अभियान शुरू किया है? तो यह दिल्ली राज्य सरकार द्वारा जागरूकता अभियान शुरू किया गया है और इस अभियान के तहत दिल्ली सरकार ने आवासों, कार्यालयों, स्कूलों व अन्य निजी व सार्वजनिक स्थानों को भूकंपों से निपटने के लिए तैयार करने के उद्देश्य से यह अभियान चलाया है। बात हुई दिल्ली की, तो दिल्ली की राजधानी है नई दिल्ली, मुख्यमंत्री हैं अरविंद केजरीवाल और दिल्ली के उपराज्यपाल हैं अनिल बैजल और दिल्ली के हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश हैं दीपक मिश्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने ए I am I crest नामक कार्यक्रम का शुभारंभ किया है? तो यह ए I am द्वारा ए I am I crest नामक कार्यक्रम का शुभारंभ किया गया है। अब यह ए I am क्या है? तो इसकी फुल फॉर्म है अटल इनोवेशन मिशन और यह नीति आयोग के अंतर्गत कार्य करता है। अब ये कार्यक्रम की जो शुरुआत किया है इसका उद्देश्य क्या है? तो इसका उद्देश्य है उच्च प्रदर्शन करने वाले स्टार्टअप्स को बढ़ावा देना, वह जो नए स्टार्टअप्स हैं उनके लिए युवाओं को प्रेरित करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कहाँ पर 12 अमृत फार्मेसियों की स्थापना की गई है? तो यह जम्मू कश्मीर में 12 अमृत नामक फार्मेसियों की स्थापना की गई है और इन फार्मेसियों में कैंसर और हृदय रोग से संबंधित जितनी भी दवाइयां हैं वो 60% के औसत छूट पर उपलब्ध कराई जाएंगी ताकि उपभोक्ताओं पर जेब खर्च ज़्यादा ना बढ़े। बात हुई जम्मू कश्मीर की, तो जम्मू कश्मीर की राजधानी है श्रीनगर, जो कि मई से अक्टूबर तक रहती है, और दूसरी राजधानी है जम्मू, जो कि नवंबर से अप्रैल तक रहती है। जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं गिरीश चंद्र मुर्मू और जम्मू कश्मीर हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश हैं गीता मित्तल। तो ये थे आज के इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस। अगर आपको इन क्वेश्चंस में या अन्य किसी भी क्वेश्चन में किसी भी तरह का डाउट हो तो आप हमारे इंस्टाग्राम पेज पर हमें मैसेज कर सकते हैं। इंस्टाग्राम लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, तो आप वहां से क्लिक करके हमें फॉलो कर सकते हैं। और दोस्तों, यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी दबाना ना भूलेगा ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको जल्दी से जल्दी मिल सके। तो आज की वीडियो यहीं समाप्त होती है। जय हिंद।